बाई आज चब्वी जन्वरी है चलो टीवी देखते कुछ अच्छा प्रोग्राम आया होगा हाँ लगा ना फिर बनकर बनकर वो टीवी क्या हुआ बाई मुझे टीवी नहीं देखना आज के बाद साला रेसिस्ट इडियाट बॉक्स लेकिन हुआ क्या ये तो बताओ भाई अच्छा लगा फिर दिखाताओ तुझे इंडियन आड्स का रेसिजम लेकिन जैसे ही हम अपने से खुबसूरत लोगों को देखते हैं तो पता चल ही जाता है लेकिन अब दुखी मत रहिए गोरा होने के अपने सपने को अब सच करने का वक्त आ गया है कुचु कुचु कितनी सुन्दर लड़की ही है चुडेल साली मुझे एक बात बता चुडेल औरत खुबसूरती और गोरेपन का क्या कनेक्शन है भाई मेरा सिर्फ इतना ही कहना है कि चाहिए वो कट्री ना हो या प्रियंका वो अपने टैलेंट के वज़े से सक्सेस्फुल हुई है स्किन कलर के वज़े से नहीं आई बड़ी शानपट्टी करने वाली हर लड़के की एक गल्फ्रेंड हुआ करते थी अगर मेरी नहीं शायद मुझ में वो अट्रैक्शन नहीं था एक्चुली मेरे चेहरे में ही कमी थी मेरा चेहरा काफी डाक था और साथ में पिंपल्ट ये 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 ऐसे लोग होते है जो चंद पैसे के लिए अपने चेहरे पर कोईला क्या गोबर मलकर भी फोटो किछने के लिए रेडियो हो जाते मैं पहला काला था ये क्रिम लगा ते में गरा हो गया चुपकर सुवर की ओलाथ एक नाग भेने वाला छोटा बच्चा भी पेचान लेगा कि ये फोटो मेकप लगा कर खिची हुई है पहले कॉलज में सभी लोग मुझे इग्नोर किया करते थे ये फैर लुक का ही असर है कि आज मैं कॉलेज की हर लड़की का फेवरेट हूँ नई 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 ये गलत फेमी है तेरी वो जो लड़किया फ्रेंड्शिप बैंड मान कर गई है ना तुझे फ्रेंड जोन करके गई है ताकि तेरे जैसा एलियन मंदर उनके गले ना पर जाए तुझे भी ब्यूटी प्रोड़क्ट आड उठा के देख ले उसमें कुछ चीजे तुझे हमेशा कॉमन मिलेगी पहले तो एक मेकप की हुई डार्क लड़की दिखाते जो दुखी होती है बैगराउंड में सैड म्यूजिक बासता रहता है उसको कोई चपरासी की नौकरी यह सेली प्रकट हो जाती है वह उसको एक बंदर की टत्टी वाली क्रीम लाके देथी है फिर वो क्रीम लगाने नई क्या समझ के क्या रखा है यार इतनी तेट सक्सेस मिलती क्या किसी को रुला देते हो यार तुमें आड़ वाले नई नई शांत भाई शांत आप में से कही लोगों ने इस काली बिल्ली को टीवी पे जरूर देखा होगा ये देवी लोगों को हाइट बड़ाने वाली जड़ी बुटी बेचती है काश भागवान ने तुझे बनाया ही नहीं होता फिर ये हाई हिल्स बेन कर तु रोज टीवी पे लोगों का सर तो नहीं खाती बेवकुफ आरत तुझे इतना क्या अपने हाईट पे गुरूर है तू तो पिचका हुआ अंगूर है और तेरा होने वाला पती लंगूर है अबे तुझे फ्रेंड जोन कर दिया रहे सडेले मच्छर की सडेली टटी जा तुझसे कटी आप लोगों को क्या लगता है ये लंबी हाइट होने से लोग सक्सेसफूल बनते अरे घंटा बनते जिंदगी में लंबी हाइट होने का सिर्फ एक फाइदा है क्या आप दरवाजे की उपर वाली कुंडी खोल सकते हो और वेसे भी वो सिस्टिम अब रिपलेस हो चुका है अगर आपके पास टैलेंट है ना तो चाहे आप लंबे हो छोटे हो या मेरियम हाइट के हो आपको सक्सेस मिलनी ही मिलनी है और एसे बंदर किसी कॉलेज के सामने एक तपरी खोल कर यही फ्रेंशिप बैंड बेस्ते हुए नजर आएंगे लिख के ले लो तुझे पता एसी एर्स बननने वाले कमपनियों का कोई दोश नहीं है प्रॉब्लेम तो हम में है हमें बजपन से सिखाया जाता है कि बेटा दूप में मत जाओ काले पर जाओगे साइकल चलाओ वरना हाइट नहीं बढ़ेगी एसी कई और चीज़े हमसे कही जाती है इससे होता यह है कि जो लोग काले है या नाटे है वो लोग अपने आप में किसी तरह की कमी मैसूस करने लगते है जिससे उनका confidence लो पर जाता है फिर यह लोग जब टीवी पे ऐसी घटिया beauty products की या body growth की air देखते है तो इन्हें एक आखरी उमिद नजर आती है और हो खरीद लेते है इसी वज़े से इन फाल्तू कमपनियों का धंदा चलता है मुझे इन कमपनियों के product पे कोई doubt नहीं है शायद कोई product आपको गोरा बना भी दे या आपकी height बड़ा भी दे लेकिन क्या आपका रंग और body की size सच में matter करती है चाहे इनसान काला हो या गोरा, लंबा हो या नाटा, मोटा हो या पतला हर एक इनसान जिंदगी में हर एक चीज़ पा सकता है अगर उसमें talent है और वो चीज़ हासिल करने की काबिलियत है और एसी काबिलियत पाने के लिए तुम्हें किसी फालतू product की जरुरत नहीं पड़ेगी बस अपने काम पे ध्यान दो, मंजिल जरुर मिलेगी और जब एसी ही सोच देश का हर एक इनसान रखेगा ना, तब जाके अपना देश बदलेगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आईए, तो लाइक, शेर और सस्क्राइब ठोक दीजिए मैं फिर मिलूँगा एक नई वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ जेग